हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं क्लास नाइन्थ का यानी नौवीं कक्षा के लिए जो है सामाजिक विज्ञान। ये टॉपिक कई मामले में एग्जाम के व्यू से बहुत काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि इसमें जो है हम कुछ ही क्वेश्चन का डिस्कस करेंगे जो कि हमारे चैप्टर के अंतर्गत होगा, ठीक है। और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट इसलिए भी रहेगा क्योंकि ये हिंदी इंग्लिश दोनों माध्यम में समझाया जाएगा, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको हर वीडियो में बोला है कि एग्जाम के समय मैं आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डालूंगा, तो वो जो है वादा पूरा करने का समय है। तो चलिए देखते हैं हमारा आज पहला क्वेश्चन क्या है। Next seven question is important here. Seven question ask here, what were the main causes of the 1905 revolution? Main causes of 1905 revolution. The main cases here were a first year Russia was a is an autocracy and its ruler was not a subject to the parla-, parliament. Parliament there important Russia was a autocracy and there is a ruler was not a subject to the parliament. And second here, the price of the essentially good rose rapidly and the real wage declined by the 20%. You know that the prices of essentially good rose and rapidly and the real wage declined by the 20%. About, uh, 10,000 workers is a St. Petersburg went on the strike, the demanding of reductions in their working hour and increasing in a wage and improvement in the working condition. You know that about, uh, 10,000 workers as a St. Petersburg went on the strike that is demanding a reduction in a working hour. The working hour is a 15 hour. There is a long period time. There are strike demanding of the reduction of the working hour and increase in the wage and improvement in the working condition. And the fourth point, finally the Bloody Sunday. Finally the Bloody Sunday incident at the winter places to the broken to the Russia and the start of the 1905 revolution against the Tsar. There is important jar. There is a important the Bloody Sunday incident. I have already discussion for the previous question. The Bloody Sunday and incident the winter of the places of work to the Russians and start to the 1905 revolution against to the Tsar.
यहाँ पर हमारे समक्ष जो क्वेश्चन आया है, सातवां क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए, क्वेश्चन सभी एक जैसा ही समझ में आपको आ रहा होगा कि 1905 क्रांति के प्रमुख कारण क्या थे। देखिए, अभी हमने बात किया था ना कि 1902 से जो क्रांति हुई थी किसानों की, वो 1905 तक जो है पूरे देश में फैल गई। तो यहाँ पर 1905 की क्रांति के प्रमुख कारणों का वर्णन बताया गया है। देखिए, अगर इस क्वेश्चनों को अगर आप समझते हो ना तो आपको लगेगा कि पूरा चैप्टर आपने समझ लिया है, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है एक के बाद एक जो है अलग आंसर ला रहा है ना, सीरीज वाइज आंसर आ रहा है, एक के बाद एक का कंडीशन। देखिए, 1905 में हमने पहले क्वेश्चन में जो है खत्म किया था, उसके आगे अब 1905 की ही बात बताई क्यों क्रांति हुई, तो देखा जाए वही बात आती है, मजदूरों के लिए ही है सारी कंडीशन बनाई गई थी कि 1905 की क्रांति के प्रमुख कारण थे कि रूस जो थी निरकुश था और उसका शासक जो है संसद के अधीन नहीं था, यानी जो है रूस की जो निरकुश था, यानी कोई यहाँ पर शासन कर रहा था वो किसी के कंट्रोल में नहीं था, वो स्वयं ही फैसला लेने के लिए अग्रसर था और उसका शासक जो है संसद के अधीन नहीं होता था, यानी वो अपना फैसला स्वयं ही लिया करता था। सबसे बड़ा पहला कारण यही बनता है। दूसरी कारण हम बात करें तो आवश्यक वस्तुएं कीमतों तेजी से बढ़ी और वास्तविक मजदूरी में 20% की गिरावट आई। देखिए, कोई भी सरकार का अगर विघटन होता है तो सबसे बड़ा कारण जो बनता है वो होता है महंगाई। कहते हैं महंगाई जो है आम जनता के अगर सहन से बाहर चला जाए तो जर्नल सी बात है किसी भी सरकार का जो है विघटन होना स्वाभाविक बात बना देती है। क्योंकि कहते हैं जब पेट में आग लगती है व्यक्तियों के तो वो चुप नहीं बैठते हैं, वो कोई ना कोई ज़रूर कदम उठाते हैं और दूसरे के बहकाव में वे आके एक जगह आंदोलन कर देते हैं या अपनी प्राण भी जो है निछावर कर देते हैं। क्योंकि जब पेट में आग लगती है तो इंसान क्या करे, कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। तो यही बात थी वहाँ पर कि वस्तुओं की कीमतों में तेज़ी से बढ़ते बढ़ने लग गई। आपने अभी भी देखा होगा हमारे ही अगर भारत की बात करें तो महंगाई जो है अपनी चरम सीमा पे है। तो इसका कारण क्या हो सकता है, इसका रिजल्ट तो आने वाले समय में आप स्वयं ही देख सकते हो कि क्या होगा और क्या होने वाला है। ऐसा ही रूस में हुआ कि उन्नीस सौ जो है पाँच क्रांति का प्रमुख कारण इसी को माना जा सकता है कि आवश्यक वस्तुओं की कीमतें जो थी बहुत तेज़ी से बढ़ रही थी। जैसे भारत में भी देखो अभी के समय दिन प्रतिदिन जो है महंगाई बढ़ती चली जा रही है, लोगों के अंदर जो है गुस्सा फूट रहा है। मैं हर जगह एक व्यक्तियों से बात सुनता हूँ, देखता हूँ तो वो गुस्सा जो है सरकार के प्रति दिखाते हैं, लेकिन अभी थोड़ा सा शांत हो रखे हैं। लेकिन जिस दिन ये महंगाई जो चरम सीमा पे पहुंचेगी वहाँ पर तो है हर एक व्यक्ति सरकार के खिलाफ हो जाएगा। तो कहते हैं सरकार को इस बात को ध्यान देना चाहिए कि आम व्यक्तियों तक जो है हर चीज़ की सुविधा पहुंचना चाहिए और इसके लिए एक ही कदम उठाया जा सकता है कि महंगाई पे कंट्रोल करना जरूरी है। और यही बात जो था 1905 की क्रांति का प्रमुख कारण बना कि वहाँ की सरकार जो थी वो महँगाई पर कंट्रोल नहीं कर पाई और जिसके वजह से जन जंग जो है हर जगह शुरू हो गया। यानी देखा जाए तो 1905 में हर जगह जंग जो है शुरू हो गया, हर जगह जो है लोगों ने जो है अपनी मान मांग मनवाने के लिए हर संभव जो है उन्होंने क्रांति का जो है बिगुल बजा दिया। कहते हैं वास्तविक मजदूरी उस समय जो था 20 परसेंट की गिरावट में आ गई। जो वास्तविक मजदूरी थी उससे भी कम वेज मिला, मिल रहा था। आपने देखा होगा कई क्वेश्चन में हमने इस बात को डिस्कस भी किया है कि उनको जो वेज मिलती थी उससे भी बहुत कम दिया जाता था और समय के घंटे जो थे अधिक से अधिक बढ़ा दिए। यही बात जो है आगे हमारा क्वेश्चन बताता है कि सेंट जब वर्ग में जो है लगभग दस हजार कर्मचारी काम के घंटों में कमी और वेतन वृद्धि और काम की परिस्थितियों में सुधार की मांग लेकर हड़ताल पर चले गए थे। आपने देखा होगा कि हमने Bloody Sunday किया था, वहाँ पर लोग जो थे अपनी मांग मनवाने के लिए गए थे और वही बात यहाँ पर भी आ गया कि सेंट पे जो है पीटर्सबर्ग में जो है लगभग दस हजार कर्मचारी काम के घंटों में कमी करवाने के लिए और वेतन में वृद्धि के लिए और काम की परिस्थिति में सुधार करने के मांग को लेकर हड़ताल पर चले गए थे। और अंत में क्या हुआ, विंटर पॉलेशन में खूनी रविवार की घटना को रूसियों के जार के खिलाफ 1905 की क्रांति शुरू करने के लिए उकसाया गया। यानी मजदूर सब वहाँ पर जो है सरकार से मांगने गई कि हमें समय की घंटा कम किया जाए, उनके वेज बढ़ाया जाए, लेकिन सरकार ने इन बातों को कोई भी महत्ता नहीं दिया और जो है धड़ाधड़ गोलियों का बरसात कर दिया, जिसकी वजह से आपने देखा था कि 100 व्यक्तियों की मृत्यु हो गई थी और कहते हैं 300 व्यक्ति जो घायल हो गए थे, जिसको है जो है हम जो है Bloody Sunday के नाम से जानते हैं, यानी खूनी रविवार के नाम से जानते हैं। तो ये कंडीशन नहीं पैदा होता अगर सरकार इस बात पे ध्यान दिया होता कि हर एक मजदूरी तक जो है, मजदूर तक जो है दो वक्त की रोटी पहुंचना जरूरी है और सभी को काम के लिए जो है प्रोत्साहित करना चाहिए। तो देश देखिए दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बताती है कोई भी क्रांति के लिए कि सरकार को इन बातों पर जो है गंभीरता से सोचने की आवश्यकता होती है किसी भी काल में, चाहे वो मुगल काल था या किसी भी काल में, कोई भी काल समय अवधि था या प्रेजेंट टाइम चल रहा हो, सभी में सरकारों की इस बात पर ध्यान देने की आवश्यकता है कि मजदूरों को जितना हो सके उनको वेज मिलना चाहिए और जो है उनको शोषण ना किया जाए, ठीक है, और महंगाई पे जो है कंट्रोल किया जाए। जो सरकार महंगाई पे कंट्रोल कर लेती है वो सरकार सदैव बनी रहती है, ये सदैव Tripan study centre बात कहता है। ठीक है दोस्तों, ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन था कि 1905 क्रांति के प्रमुख कारण क्या थे। तो आप समझ ही गए होंगे कि सरकार पर किसी तरह का नियंत्रण नहीं था, संसद के अधीन भी नहीं थे, ठीक है, जो आवश्यक वस्तु थी उसमें कीमत में वृद्धि होती चली जा रही थी और जो उनको मजदूरी मिल रहा था उसमें भी बीस परसेंट की कटौती कर दी गई। कहते हैं दस हज़ार कर्मचारी जो है काम घंटों में कमी करने के लिए और जो है अपने वेतन को बढ़ाने के लिए वो जो थे आंदोलन करना शुरू कर दिए और उसके कारण क्या हुआ, उन्होंने जो है बहुत से लोग यानी सौ से अधिक लोगों को जो है मृत्यु के घाट उतार दिया और तीन सौ से अधिक लोग जो थे घायल हो गए, जिसके कारण जो है Bloody Sunday के नाम से जाना जाता है और इसे हम रविवार जो है खूनी रविवार के नाम से भी कहते हैं, जो 1905 में हुई थी, जो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन होता है। अगर आपको ये बात समझ में अच्छे से आ गया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करके रखिए, ठीक है। जितने क्योंकि सब्सक्राइब करने से दोस्तों ये होता है कि आपको समय समय पर नोटिफिकेशन मिलता है। अगर लाइक करते हो तो बनाने वाले का जो है प्रोत्साहन बढ़ता है कि बच्चों को पसंद आ रहा है और बच्चे जो है एग्जाम की अच्छे से तैयारी कर रहे हैं। आप देख रहे हो वीडियो, हमें क्या मालूम आप क्या देख रहे हो। आप अगर मुझे मैसेज करते हो या कुछ बोलते हो या कुछ सजेशन देते हो तभी ये मुझे पता लगेगा ना कि आपने वीडियो देखा है। तो हो सके अगर कुछ गलतियां या मिस्टेकनेस है तो आप ज़रूर मुझे कमेंट करिए, क्योंकि कमेंट करने से जो होता है इंसान बेहतर बनता है, हमें गलतियों का पता लगता है और हम अच्छे से अच्छे कोशिश करते हैं आपके लिए, ठीक है। और पहली बार वीडियो देख रहे थे तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो है अपने मोबाइल में सेव कर लीजिए, क्योंकि आपको पता है कि एग्जाम के टाइम Tripan study centre जो है बहुत से क्वेश्चन आपके जो है हेल्पफुल के लिए डालता रहेगा और बताता रहेगा, ठीक है। और ये यहीं पे नहीं रुकता है, आपको पता ही होना चाहिए कि एट्थ क्लास से लेकर जो है एमए तक के बच्चों के लिए Tripan study centre में बहुत कुछ रखा हुआ है।